हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे CITS online transfer round one की लास्ट डेट कब है, कब तक आप जो ये Transfer Round है इसमें पार्टिसिपेट कर पाओगे, किन छात्रों को Transfer Round में कॉलेज अलाउट होगा उसको लेकर भी हम बात करेंगे। सीट आप कहाँ से चेक कर सकते हैं, किस कॉलेज में कितनी सीट है कैटेगरी वाइज। Transfer Round में अगर आपने गलत चॉइस भर दी है, मान लीजिए चलो आपको नोएडा सेलेक्ट करना था लेकिन उसकी जगह आपने इंदौर सेलेक्ट कर दिया, तो क्या उसमें कोई चेंज हो सकता है, उसको लेकर भी हम बात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate way to right. जैसे ही आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। दूसरा, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम चैनल है, उन्हें टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate C I T S electrician. जैसे ही सर्च करेंगे CITS इलेक्ट्रीशियन दो हज़ार तेईस चौबीस के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा, उनको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देगा। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और हाँ दोस्तों, मैंने व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है बॉयज़ के लिए, वो वहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा, जो गर्ल्स व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना चाहती है वो सिंपली व्हाट्सअप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ से उनको ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जो सबसे मेन चीज़ है वो है आपका CITS online transfer round one last date. देखिए दोस्तों, आपका जो Transfer Round है वो आज यानी उन्नीस अगस्त को स्टार्ट हुआ है दस बज के पैंतालीस मिनट पर, ठीक है, और आज ही इसकी लास्ट डेट है। तो जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक Transfer Round में पार्टिसिपेट नहीं किया है वो कर सकता है, जल्दी से कर दे। इस चक्कर में मत रही रहिए कि ये किस टाइम बंद होगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, अगर आपने अभी तक नहीं किया तो जल्दी से कर दो। nimi की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर मैंने आपको बता भी रखा है कैसे आपको Transfer Round के लिए अप्लाई करना है। और जो इसका रिजल्ट है वो आपका बीस अगस्त यानी कल तक आ जाएगा, कल दोपहर बाद इसका रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, जब आप Transfer Round के लिए अप्लाई करते हो तो आपको सामने कुछ ऐसा शो होता है और नीचे की तरफ आपको ये देखिए ध्यान से, यहाँ से आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पर ये कहता है the transfer request close by end of उन्नीस आठ दो हज़ार चौबीस, यानी जो आपका ये ट्रांसफ़र के लिए जो आपने अप्लाई कर रहे हो ये उन्नीस तारीख को एंड हो जाएगा। And on merit basis if available you may get your transfer and updated in your dashboard, यानी जो आपको कॉलेज मिलेगा Transfer Round में वो मेरिट बेसिस पे मिलेगा, यानी मेरिट के आधार पे मिलेगा। मान के चलो किसी कॉलेज में दस सीट खाली है और वहाँ पर बीस स्टूडेंट ने अप्लाई कर रखा है, तो जिनके मार्क्स ज़्यादा होंगे उनको सीट मिल जाएगी। और जो आपका डैशबोर्ड है, जब आप लॉगिन करके देखते हो वहाँ पर वो चीज़ अपडेट हो जाएगी, इन्होंने ये बोला है। तो जिन भी साथियों ने अभी तक Transfer Round में पार्टिसिपेट नहीं किया है वो कर दे। आज 19 तारीख, आज ही स्टार्ट हुआ है और आज ही इसकी लास्ट डेट है, कल इसका रिजल्ट आएगा। तो आपको पता लग गया होगा कि भाई किन छात्रों को Transfer Round में कॉलेज मिलेगा। देखिए, Transfer Round में उन्हीं छात्रों को कॉलेज मिलेगा, यानी मेरिट के आधार पर, जो मैंने अभी बताया। भाई जितनी सीटें होगी, मान के चलो 10 सीट है और जितने लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे, 20 लोगों ने अप्लाई किया, तो जिनके मार्क्स ज़्यादा हो गए उनको यहाँ पर सीट मिल जाएगी। और जिन छात्रों को सीट नहीं मिल पाएगी उनके पास क्या ऑप्शन होगा, थोड़ा सा मैं ये भी बता देता हूँ। देखिए, जिन छात्रों को सीट मिल जाएगी अब उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है चेंज करने का, उनको उसी कॉलेज में जाके अब अपना फिजिकली रिपोर्टिंग करनी होगी। जिन स्टूडेंट को इस Transfer Round में सीट नहीं मिलेगी उन्हें क्या करना है, जो नेक्स्ट Transfer Round आएगा, सेकंड Transfer Round यानी सेकंड काउंसलिंग के बाद जो ट्रांसफ़र होगा उसमें पार्टिसिपेट करना है। अब देखिए बात कर लेते हैं सीट कहाँ से चेक करनी है आपको, किस कॉलेज में कितनी सीट है, कैसे चेक कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, जब आप Transfer Round के लिए अप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा व्यू वैकेंसी इन इंस्टीट्यूट, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर जो आपका कॉलेज का नाम है, जो ट्रेड है और जो ये कैटेगरी है ये आप देख सकते हो, और किस ट्रेड में किस कैटेगरी में कितनी सीटें बची है और टोटल कितनी सीट बची है ओवरऑल, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई देगी। उस अकॉर्डिंग आपको देख लेना है किस कॉलेज में आपको ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई करना है। अब बात कर लेते हैं Transfer Round में गलत चॉइस हो गई है तो क्या करें। देखिए दोस्तों, कुछ स्टूडेंट के ऐसे भी कमेंट आई है कि भाई मान के चलो उनको मिला था हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद मिला था उनको, और उनको ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कहाँ पे करना था, नोएडा में। लेकिन उन्हें बाई मिस्टेक क्या कर दिया, उन्होंने कोलकाता को सेलेक्ट कर लिया। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने गलत चॉइस कर दिया तो अब उसमें कोई चेंज नहीं हो सकता। मैंने जब पिछली वीडियो बनाई थी उसमें क्लियरली आपको बताया था, बड़े ध्यान से सिर्फ उसी पे क्लिक करना जिस कॉलेज में आप ट्रांसफ़र करना चाहते हो, ठीक है। तो अब उसमें कोई चेंज नहीं हो सकता। अगर आपको कॉलेज मिल गया तो उसी कॉलेज में जाके आपको फिजिकली रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। अगर किसी भी स्टूडेंट का कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकता है। और हाँ दोस्तों, आज लास्ट डेट है, यानी 19 तारीख को स्टार्ट है, 19 तारीख को ही लास्ट डेट है। जिन स्टूडेंट ने नहीं भरा है वो भर दे। और जो इसका रिजल्ट है यानी कल आ जाएगा दोपहर बाद 20 अगस्त को, ठीक है। तो कुछ ये है Transfer Round के बारे में जानकारी देनी थी। I hope आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपके कोई डाउट रह गया तो कमेंट करके पूछ लेना।